आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अभी जो दिल्ली ने पॉलिसी निकाली है, SOP निकाली है, बिल्कुल गलत है। इसके अंदर जो भी इन्होंने लिखा हुआ है वो अगेंस्ट द लॉ है। इन्होंने किस चीज़ के लिए पॉलिसी निकाली? 1 मार्च 2023 के लिए। इसके अंदर जो मेंशन किया गया, इन्होंने बोला कि भाई साहब ये ये चीज़ें करनी है, जो कि as per my view against the law है। आप वीडियो को देखने के बाद कमेंट कीजिएगा हमारे को और बताइएगा क्या आप भी समझते हैं कि ये गलत है या सही है। ठीक है, तो बात करते हैं क्या पॉलिसी निकाली है, क्या चीज़ें गलत इसके अंदर है। और KJ CLASSES की तरफ से आपको होली की हार्दिक शुभकामनाएं। और KJ CLASSES का होली पर आप लोगों को गिफ्ट है। एक तो इनकम टैक्स बैच में डिस्काउंट दिया है, इनकम टैक्स के बैच में Balance Sheet है, ROC है, तो डिस्काउंट चल रहा है, तो मज़े ले लेना डिस्काउंट के। एक जो हमारी Google Drive Pen Drive है उस पर भी डिस्काउंट चल रहा है, तो उसमें भी देख सकते हैं आप। और अगर आपकी pen drive Google Drive expire हो गई है तो रिन्यूअल पर भी डिस्काउंट है। और जो हमारा GST का लाइव कोर्स चल रहा है उसके ऊपर भी डिस्काउंट है। इसके अलावा जो हमारी एनुअल मेंबरशिप है उस पर भी डिस्काउंट है, तो भारी डिस्काउंट चल रहा है, तो इसका मज़ा ले लेना। ठीक है, बात कर रहे हैं कि क्या SOP आई, इसमें क्या-क्या चीज़ें इन्होंने बताई। SOP थी फॉर कैंसिलेशन ऑफ Registration, कि भाई GST का जो Registration है उसे कैंसिल करने के लिए इन्होंने, ठीक है, एक, ठीक है, SOP जारी करी और बोला कि नॉन जेन्युइन टैक्स पेयर के लिए। क्या बोलते हैं ये? ये कहते हैं कि भाई GST के अंदर बहुत सारी चीज़ें, ठीक है ना, गड़बड़ हो रही है, बहुत लोग फेक Registration ले रहे हैं, तो उसे पकड़ने के लिए ये अगर आप SOP देखोगे ये कई पेजों की है, लेकिन इसमें जो मेन मेन क्रक्स है वो हमने अपनी मैगज़ीन के अंदर कवर कर दिया है। तो अगर आपने अभी तक मैगज़ीन की कॉपी नहीं ली है तो मैगज़ीन की कॉपी ले लेना। तो SOP क्या कह रही है मैं यहाँ से पढ़ा रहा हूँ, और अगर आपको SOP की कॉपी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़कर वो ले सकते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं कि भाई सबसे पहले, ठीक है, आपको क्या करना है, जब प्रॉपर ऑफिसर को अगर Registration कैंसिल करना है तो कैसे करना है, उन्हें कह रहे हैं कि भाई आप आइडेंटिफाई करो, ठीक है ना, who has generated fake invoice, कि आप उन, आ, उन एंटिटीज़ को आइडेंटिफाई करो जो फेक इनवॉइस जनरेट कर रही है। उन्होंने पूछा कि भाई फेक इनवॉइस जनरेट कर रही है, हमें कैसे पता लगेगा? तो उन्होंने कहा फॉलोइंग पैरामीटर्स है, जो एंटिटी है फेक इनवॉइस इशू कर रही है उसके फॉलोइंग पैरामीटर्स है। पहली बात तो क्या है, मल्टीपल GST Registration हो सकते हैं एक एड्रेस पे, एक एड्रेस पर as per section 25, as per section 25 आप एक ही Registration ले सकते हैं। तो भाई जब आप ये कह रहे हो कि मल्टीपल Registration है तो आपने एक एड्रेस पर एक से ज़्यादा Registration दिए कैसे? आपको तो वो नहीं देने थे, आप तो पहले खुद ही कह रहे हो सेक्शन 25 कह रहा है कि भाई एक एड्रेस पर एक ही Registration लेना, आप एक से ज़्यादा Registration मत लेना, ठीक है। अगर मेरा पैन नंबर यही है और मेरा ऑफिस नंबर 6 है और मैं अगर KAPIL JAIN एक ही तरह की सर्विस दे रहा हूँ तो मैं एक से ज़्यादा Registration नहीं ले सकता। दूसरी बात कह रहे हैं multiple GSTN for a given PAN, एक पैन नंबर पर अगर एक से ज़्यादा GST नंबर है तो भी वो शक के दायरे में। GSTN यूजिंग इनकम्प्लीट और रॉन्ग एड्रेस, अगर आपने GSTN ले रखा है इनकम्प्लीट और रॉन्ग एड्रेस पर, इनकम्प्लीट एड्रेस कैसे मैंने डाल दिया कब्रिस्तान के पीछे, ठीक है, रॉन्ग एड्रेस मैंने कुछ भी डाल दिया, खोली नंबर 420, ठीक है, तो अगर इस तरह का एड्रेस है तो भी ये कैंसिल कर देंगे। Tax payer using sensitive commodity, अगर वो कोई सेंसिटिव कमोडिटी में, कमोडिटी में कर रहा है। Common email, common mobile number, common address, common authorise signatory, common promoter for multiple GSTN। तो भाई अगर आपने 5 कंपनी बना रखी है और उसमें प्रमोटर भी सेम है, सिग्नेटरी भी सेम है, एड्रेस भी सेम है, मोबाइल नंबर भी सेम है, ईमेल आईडी भी सेम है, ठीक है ना, तो इस चीज़ को प्रोफेशनल भी ध्यान रखे, अपनी हर जगह ईमेल आईडी ना दे सारे GSTN पे, ठीक है ना, पता चले वो है तो जेन्युइन, ये उसे फेक समझ के कैंसिल कर दे। Mismatch between premises declared and the value of goods transit, कि आप अगर मिसमैच कर रहे हो कि जो प्रीमिसेस आपने डिक्लेयर्ड करी, ठीक है ना, प्रीमिसेस आप अभी ये ध्यान रखना, एक इसमें नया ऑप्शन आ गया जियो कोडेड वाला, तो एक आप उसे भी यूज़ कर लेना, अपना सही प्रीमिसेस का एड्रेस दे देना। और अगर आपका वॉल्यूम ज़्यादा है ट्रांजैक्शंस का तो ये भी दिक्कत कर सकते हैं। Mismatch between the quantum of transaction and e way bill generated, कि कल को अगर तुमने 2 करोड़ की सेल करी, ई वे बिल 5 करोड़ के, ठीक है, या 2 करोड़ की सेल करी, ई वे बिल 20 लाख के है, तो वहां पे भी दिक्कत है। If there are no e way bill और लेस ई वे बिल जनरेटेड, अगर आपने लेस ई वे बिल जनरेट करे तो भी दिक्कत है, ठीक है। PAN involve in any fake invoice, अगर आपका पैन नंबर किसी फेक इनवॉइस फ्रॉड में इन्वॉल्व हो रहा है, ठीक है ना, तो यहाँ पर इन्होंने G S T R one A लिखा है, मेरे हिसाब से वो बाय मिस्टेक, ठीक है ना, गलती है। अब ये कह रहे हैं कि abnormal I T C utilisation for example above 95%। अरे भाई आईटीसी तो मैं यूटिलाइज कर ही सकता हूँ, 98% भी कर सकता हूँ, 100% भी, लेकिन ये अपनी SOP में लिख रहे हैं अगर 95% से ऊपर है तो आप उसका उठाकर Registration कैंसिल कर देना। तो हो सकता है यहाँ पर जेन्युइन टैक्स पेयर भी इनके उसमें आ जाए, ठीक है। अगर ये प्रोसीडिंग हो रही है अबव ग्राउंड्स पे तो Registration शुड बी कैंसिल्ड। ये कह रहे हैं भाई ये, ये सारे चीज़ें मिल रहे तो Registration कैंसिल कर दो और सारी एक्टिविटीज उसकी वॉइड अब इनिशियो कर दो, कि जिस दिन से उसने Registration लिया सारी एक्टिविटी उसकी वॉइड अब इनिशियो। अब अगर मान लो किसी सप्लायर का ऐसे में Registration कैंसिल हो जाता है इन पैरामीटर्स के बेसिस पर, अब उसके रिसिपिएंट की कितनी पिटाई होने वाली है। उसने जितने भी बिल इशू करे सबको वॉइड अब इनिशियो कर दिया गया, और जब वॉइड अब इनिशियो कर दिया तो अब होगा क्या, ठीक है, वॉइड अब इनिशियो कर दिया तो रिसिपिएंट के जो भी रिसिपिएंट है उसके टू ए में रिफ्लेक्ट हो जाएगा कि भाई प्रॉपर ऑफिसर ने इसका Registration कैंसिल कर दिया। So the proper officer of the recipient shall be able to identify the supplies in respect ITC shall be denied. तो इस बेसिस पर रिसिपिएंट के आईटीसी को डिनाई कर देंगे, जबकि हाई कोर्ट कहता है ऐसा मत करो, जब उसने आपसे ट्रांजैक्शन करी तब तो वो ठीक था, लेकिन ये अपनी SOP में लिख रहा है नहीं भाई साहब उसका आईटीसी डिनाई कर दो, ठीक है ना। हाँ, ये इन्होंने यहाँ पर गनीमत करी है कि ऐसा कुछ करने से पहले एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हार्ड दे देना, ठीक है ना, बिफोर द ऑर्डर इशू करने से पहले। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ अगर ऐसा कुछ हुआ और इन्होंने ये SOP को फॉलो करा तो बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो जाएगी या नहीं हो जाएगी, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, ठीक है ना। तो भाई इन SOP के अंदर आप पूरी डिटेल में अगर पढ़ना चाहते हो तो आप हमारी मैगजीन ले लेना, क्या क्या एनालिसिस करा है। बाकी ये जो SOP है हम आपको टेलीग्राम ग्रुप पे दे देंगे, पूरी लंबी SOP है, इसे एक बार अच्छे से पढ़ना और आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि भाई ये सही है या गलत है, इसमें क्या क्या चीज़ें इन्होंने मेंशन करी है। और होली का डिस्काउंट आप लेते रहना। हाँ, आपको KJ CLASSES की तरफ से हैप्पी होली। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। और हाँ, ये मत समझना कि अब प्रोफेशनल्स के लिए वीडियो नहीं आएगी हमारे यूट्यूब चैनल पर। अभी क्या है ना, थोड़ा बच्चों ने बोला है सीए इंटर की classes डाल दें, तो सीए इंटर में GST की classes भी है, इनकम टैक्स की classes भी है, अकाउंट्स की classes भी अभी हमने डालनी शुरू करी है। तो ऐसे डिस्ट्रैक्ट मत होना कि अब तो इस वाले यूट्यूब चैनल पर और classes नहीं आएगी। ऐसी प्रोफेशनल वीडियो मैं तुम्हें टाइम टाइम पर देता रहूंगा और लाइव आकर तुम्हारी समस्याओं का समाधान करता रहूंगा। इस वीडियो को देखने के लिए, इतना प्यार देने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। हैप्पी होली।